किसी बच्चे को दोहराए जाने वाले रचना क्रम यानी पैटर्न से परिचित कराने के लिए आप शब्दों का उपयोग कर सकते हैं। आप तीन शब्दों का चयन कर सकते हैं, जैसे कुत्ता, बिल्ली, पक्षी। आप इसी क्रम में बच्चे के साथ कुछ बार दोहरा सकते हैं। कुत्ता, बिल्ली, पक्षी, कुत्ता, बिल्ली, पक्षी। फिर आप कह सकते हैं, कुत्ता, बिल्ली, और फिर बच्चे से पूछें, अगला शब्द क्या है? और बच्चा कह सकता है, पक्षी। ऐसा करने से बच्चे को यह अनुमान लगाने में मदद मिलेगी कि पैटर्न में आगे क्या आएगा।